हाई प्रीवियस लेक्चर्स में आपको बताया कि कैसे आवाज देखते हैं फिर मिनिट्स देखना बताया और फिर दोनों को कमभाइन करके देखना बताया आज हम देखेंगे कि इंग्लिश में कुछ टर्म्स यूज होती हैं जो समय बताने के लिए होती है उन terms को use कैसे किया जाए उसे थोड़ा सा समझाए जाए थोड़ा सा उसे हम समझते हैं तो हम यह जानते हैं कि जो one hour होता है मतलब एक घंटा होता है वो 60 minutes का होता है correct अब एक term use होती जिसे कहते हैं half half मतलब आधा आधा किसका 60 minutes का 60 minutes का half कितना होता है 30 minutes तो इस वक time जो बड़ी सुई है वो यहाँ पर है time क्या हो रहा है एक बच के 30 minutes one hour and 30 minutes तो हम इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि half an hour बीच चुका है half past one तो इसे हम कह सकते हैं हाफ पास्ट टू अधा घंटा बीद गया है दो बचकर half past two इसे कहेंगे half past three clear अब आपको quarter के बारे में बताते हैं quarter quarter का मतलब होता है तो इसे कह सकते हैं वन फोर्थ वन फोर्थ किसका वन फोर्थ 60 minute का तो 60 minute का वन फोर्थ क्या होता है 15 minute तो 15 minute को कहते हैं quarter quarter तो अब माना घड़ी यहां पर है ठीक है इसे क्या कहेंगे यह quarter है 15 minutes 15 15 15 15 15 15 15 15 फोर्थ सिक्स्टी तो इस 15 minutes क्या हो गए है एक बचकर हो चुके हैं तो इसे हम क्या लिखेंगे 15 minutes हो चुके हैं past क्या one one hour one hour होके 15 minutes बीच चुके हैं तो 15 minutes को हमने क्या कहा quarter तो हम इसे कह सकते हैं quarter past one माना कि अभी यहां पर है तो हम इसे क्या कहेंगे एक बज़े नहीं है एक बज़ने वाले हैं और एक बज़ने के लिए कितने मिनिट बाकि हैं कितने मिनिट्स 5 10 15 15 15 minutes बाकि हैं क्या बज़ने के लिए एक बज़ने के लिए 15 minutes 2 1 तो हम इसे क्या कह सकते हैं 15 minutes को हमने क्या कहा quarter तो हम इसे कह सकते हैं इसे हम कह सकते हैं quarter 2 1 clear quarter to 1 हो गया इधर आ गया तो हम कहेंगे quarter to 2 इधर आ गया तो हम कहेंगे quarter to 3 इधर आएंगे तो हम कहेंगे quarter to 4 यह इधर आएंगे तो हम कहेंगे quarter past 4 4 बज़ गय है और कितने मिनिट्स बीद गय है 15 minutes बीद गय है इसे हम कहेंगे quarter past 5 5 अब हम थोड़ा सा random time देखते हैं कि random time देखना कैसे कैसे बताएं तो suppose time यहां पर रहे भी minute की जो निडिर है वह यहां पर है तो हम इसे क्या कहेंगे 5 तो हो चुके हैं कितने मिनिट्स बीद गय हैं 5 minutes तो हम इसे क्या कहेंगे 5 minutes past बीद गय हैं 5 minutes past 5 5 बज़ के 5 minutes suppose अभी घड़ी कि सुई यहां पर है तो हम इसे क्या कहेंगे इसे हम क्या कहेंगे इसे हम कहेंगे 10 minutes past हो गए हैं 10 minutes past 1 एक बज़ के 10 minutes 10 minutes बीद चुके हैं इसको क्या कहेंगे 2 बज़ने में कितने मिनट बाकी है 10 minutes to 2 तो हम इसे क्या कहेंगे 10 minutes बाकी है 2 मतलब होने के लिए 2 कौन से अवर में पहुचने के लिए 2 बज़ने के लिए 10 minutes to 2 तो is it clear अगर नहीं समझा है तो आप इसे बार बार दुबारा देखिए ठीक है Thank you झाचर इसे तो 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 उचाल